लोरेंस विशनोई का दोस्त गैंग्स्टर दिपक टिनू एंकाउंटर के डर से अब विदेश भागना चाहता है जिस तरह से लोरेंस विशनोई का दोस्त गोल्डी परार आज की समय में पुलीस के डर से विदेश में छिपा हुआ है और बिदेश से लॉरेंस बिचनोई गेंग का संचालन करता है उसी तरह से गैंग्स्टर दीपक टिनू भी प्लैनिंग कर रहा था दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे अखिरकार जिस तरह से गैंग्स्टर दीपक टिनू के बारे में बताया जा रहा था कि पंजाब पुलिस उसका एंकाउंटर कर सकती है अब उसके बाद क्या-क्या खबर निकल कर सामने आ रही है नमस्कार परनाम आदाब जैसरी महाकाल दोस्तों सबसे पहले तो आपको एक बात जानकर हैरानी होगी आज की समय में पुलिस वाले जो की अपराधियों का इतना अधिक मदद कर रहे हैं जिसके बाद लोग यदि जान रहे हैं तो कईन कईन लोग भी सुनकर हैरान हो जा र बीच रास्ते में गैंग्स्टर दिपक टिनू जो की पिरितपाल सिंग से कहता है कि मैं अपने गल्फरेंड से मिलूंगा तो बताया जाता है वो पुलिस वाला जो की उसे एक होटल की और लेकर जाता है जिस होटल में जाने के बाद गैंग्स्टर दिपक टिनू जो की चारों और लोग पंजाब पुलिस के उपर सवाल उठाना शुरू कर देते हैं और इसी बिच आपको बता दे गैंग्स्टर दिपक टिनू के खिलाफ पुलिस वाले जो की पूरी तरह से सक्त हो जाते हैं लेकिन जो पुलिस वाला उसके साथ था S.I.S. टाप पिरितपाल सिं आखिरकार जिस तरह से गैंग्स्टर दिपक टिनू के बारे में बता जा रहा है कि अब वो बिदेश भाग सकता है तो इसके बारे में क्या-क्या जानकारी प्राप्त होई है सबसे पहले आपको मैं वो बता देता हूँ बताया जाता जिस तरह से गोल्डी बरार आज के समय में कानाडा से भाग करके अमिर्का चला गया उसी तरह से बताया जाता गैंग्स्टर दिपक टिनू जो की नेपाल भागने के फिराग में था जैसा कि आप समों को पता होगा आज के समय में जो कोई भी अपराधी अपराधी काम करता है तो अपराधी काम करने के बाद वो सबसे पहले ये सोचता है कि भारत से भाग करके नेपाल जाना है क्योंकि नेपाल तो नजदिक में है जैसा कि आप समों को पता भी होगा कि नेपाल जाना कितना ज़्यादा आसान है तो गैंग्स्टर दिपक टिनू भी प्लैनिंग कर रहा था किसी भी तरह से अब भाग करके नेपाल जाना है लेकिन बाद में जब गैंग्स्टर दिपक टिनू को लगा कि नेपाल जाने से मेरा खत्रा और भी अधिक बढ़ सकता है क्या पता पंजाब पुलिस वहाँ भी मेरे पिछे पिछे ना पहुंच जाए तो गैंग्स्टर दिपक टिनू जो की दुबाई जाने का प्लैनिंग करना सुरू कर दिया बताया जाता है गैंग्स्टर दिपक टिनू जो की पहली बार साल 2017 में जेल गया था जेल जाने के वाद जब पहली बार बताया जाता है। उसे मेडिकल चेकप के लिए बाहर लाया गया तो वहाँ भी उसने पुलिस वालों के आखों में धुल जोकर वहां से फरार हो गया। कई बार कई तरह के अपरादिक कारणामों को अंजाम भी दे चुका है लेकिन गैंग्स्टर दिपक टिनु के भागने के बाद पुलिस वाले जो की पुरी तरह से परिशान हो गए थे और पुलिस वालों का मानों की वो एक तरह से सिर्धर्द बन चुका था लेकिन अभी भी गैंग्स्टर दिपक टिनु जो कि पंजाब पुलिस के हाथे तो चढ़ा है नहीं तो पंजाब पुलिस से एक और खबर निकल कर यह आ रही थी कि पंजाब पुलिस जो कि कहीं कहीं गैंग्स्टर दिपक टिनु का एंकाउंटर भी कर सकती है तो दिपक टिनु को जब ये रगबंत मानजी ने कहा कि चारो और चारो तरफ से बॉडर को घेड़ दो जहां कहीं भी गैंग्स्टर धिपक्तिनू दिखता है उससे एरेस्ट करो और उसके खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई करो अलांकि आपको बता दे पुलीस वाले जो कि इस बीच काफी गुस्से में है क्योंकि पुलीस वालों के गिरफ्त से यदि अपरादी भाग जाता है तो सोच सकते हो कितनी सर्म की बात है गैंग्स्टर दिपक्तिनू के बारें बता जाता है वो अभी फिलाल पंजाब और हर्याना में तो है नहीं लेकिन वो कहां है ये भी बताया नहीं जा सकता है गैंग्स्टर दिपक टीनू जो की फिलाल अपने गल्फरेंड के संपर्क में है और बता जाता जब गैंग्स्टर दिपक टीनू भागा था तो सुबक्त सबसे पहले वो ATM गया और एटीम जाने के बाद बता जाता दीपक टीनू जिसने रुपिया निकाला रुपिया निकालने के बाद पुलिस वालों को जब पता चला कि दीपक टीनू जोकी एटीम से रुपिया भी निकाला है तो बाद में दीपक टीनू और उसके गलफ्रेंड के अकाउंट का परताल जारी है साती साथ उसके गल्फ्रेंड का भी अकाउंट नमबर जिसका किछानविन करा जा रहा है आपको बता दे दिपक टिनू को जिस पुलिस वाले ने मदद करा था उस पुलिस वाले को बता जाता है अब पुलिस वालों ने चार दिन के रिमांड पर ले लिया है और उससे अब पुछताच भी करा जा रहा है। विष्णोई गेंग के तरफ से कोई नुकोई बरी वारदात को अंजाम दे सकता है। तो फिलाल दिपक टिनु के ऊपर पुलिस वाले जोकी अपना पेनी नजर बनाये हुए हैं। तो आगे देखते हैं आकिरकार गंग्स्टर दिपक टिनु जोकी कितना जल्दी एरेस्ट होता है। और कितना जल्दी दीपक टिनों से जुड़ी और भी बहुत सारी खबरे आपको सुनने को मिलती है मैं भी इस इंतजार में हूँ तो फिलाल आपको बता दे दीपक टिनों जो की भागना चाह रहा था लेकिन पुलिस वालों को पता लग गया है तो दीपक टिनों अब विदेश तो नहीं भाग सकता है लेकिन हाँ भारत में अब वो कितना दिन तक छिप कर रहता है ये भी एहम सवाल है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो की माद्यम से मैंने आपको बताया आखिरकार किस तरह से एक पुलिस वाले ने एक गैंग्स्टर का एक अपरादी का मदद करा उसके गल्फरेंड से उसे मिलने में और अब किस तरह से उस अपरादी को पकरने में पुलिस वाले जो की अभी जुटे हुए हैं तो आगे देखते हैं क्या क्या होता है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में अपने राय वस लिखना अपराद और अपरादियों समय साथ दुरी बना कर रखना नमस्कार परणाम आदाप जैसरी महाकाल दोस्तों मिलता हूं के लिए नए वीडियो में नए ख़बर के साथ